हे एवरीवन, मैं Soffiyan Qureshi आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके इस YouTube channel the simple science में। आप सभी लोगों ने एक बहुत कॉमन चीज नोटिस की होंगी, वो ये है कि जब भी घर के अंदर मम्मी या घर का कोई दूसरा मेंबर खाना बनाने के लिए प्याज या onion को कट करता है तो उसकी आंखों में से आंसू निकलने लगते हैं, वो जो इंसान है वो रोने लगता है। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है और इसके बाद हम ये देखेंगे कि हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि जब हम onion को कट करेंगे तो उसको कट करते समय हमारे आंखों में से पानी ना निकले। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्याज जो होता है, onion जो होती है, इसके अंदर कुछ केमिकल्स और कुछ एंजाइम्स होते हैं। जब हम onion को या प्याज को कट करते हैं तो इसमें से दो तरीके के चीजें बाहर निकलते हैं। सबसे पहला होता है एमिनो एसिड सल्फॉक्साइड और उसके साथ साथ कुछ स्पेशल एंजाइम्स होते हैं। जब इनको कट करेंगे तो एमिनो एसिड सल्फॉक्साइड्स और कुछ स्पेशल एंजाइम्स उसमें से बाहर निकलेंगे। जैसे ये एमिनो एसिड सल्फॉक्साइड्स और ये स्पेशल एंजाइम्स बाहर निकलेंगे तो ये दोनों एक दूसरे से रिएक्ट करेंगे, इनके बीच में केमिकल रिएक्शन होगा और केमिकल रिएक्शन होने की वजह से एक नई किस्म की गैस बनेगी और वो गैस का नाम होता है सिनप्रोपेनिथियल एस ऑक्साइड। हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, सिनप्रोपेनिथियल एस ऑक्साइड ये नाम की गैस उसमें से बनेगी और ये गैस हमारे हवा के अंदर, एयर के अंदर एंटर हो जाएंगी। हवा से होते हुए ये जो सिनप्रोपेनिथियल एस ऑक्साइड नाम की जो गैस है हमारी आंखों में चली जाएंगी और आंखों में जाने के बाद हमारी आंखों के अंदर कुछ लिक्विड्स होते हैं, तो ये जो गैस है हमारी आंखों के लिक्विड के साथ वापस से एक केमिकल रिएक्शन होगा और इसके अंदर बनेगा माइल्ड सल्फ्यूरिक एसिड। मतलब सल्फ्यूरिक एसिड हमारी आंखों में बनेगा और ये सल्फ्यूरिक एसिड की वजह से हमारी आंखें जलने लगेंगी, हमें इरिटेशन महसूस होगा। अब हमारी आंखों का और हमारी बॉडी का एक मैकेनिज्म होता है, जब भी कोई चीज, बाहर की चीज या कोई कचरा हमारी आंखों में एंटर होता है या हमारी आंखों में चला जाता है तो हमारी आंखें उसको पानी के जरिए बाहर निकालने की कोशिश करती है। उसी तरीके से ये सल्फ्यूरिक एसिड को बाहर निकालने के लिए हमारे आंखों के अंदर जो लैक्रिमल ग्लैंड होते हैं, ये लैक्रिमल ग्लैंड पानी छोड़ना शुरू करेंगे और ये पानी की वजह से जो सल्फ्यूरिक एसिड हमारी आंखों में बना है वो हमारी आंखों से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। इसीलिए हमें ऐसा लगता है कि जब कोई व्यक्ति, कोई इंसान या हमारे घर का कोई भी मेंबर जब onion या प्याज को कट करता है तो उसकी आंखों में से आंसू निकलने लगते हैं और ना चाहते हुए भी वो इंसान, वो शख्स रोने लगता है। अब हमें यह देखना है कि हमें ऐसा क्या करना होगा कि प्याज कट करते समय या onion को कट करते समय हमारी आंखों में से पानी ना निकले। तो तीन तरीके हैं। सबसे पहला तरीका यह है, प्याज को कट करने से पहले आपको कुछ समय के लिए उसको रेफ्रिजरेट यानी कुछ समय के लिए उसको ठंडा करना होगा। ठंडा करने की वजह से ये जो केमिकल्स है, जो एंजाइम्स है, इनका जो रिएक्शन है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा और हमारी आंखों में से पानी नहीं निकलेगा। दूसरा ये, आप प्याज को पानी के अंदर कट करने की कोशिश करें, क्योंकि जब आप प्याज को पानी के अंदर कट करोगे तो वो जो गैस निकलेंगी, जो सिन प्रोपेनिथियोल एस ऑक्साइड नाम की जो गैस है, जो गैस बाहर निकलेंगी वो पानी के अंदर ही मिक्स हो जाएंगी और वो जो सल्फ्यूरिक एसिड है वो सल्फ्यूरिक एसिड पानी के अंदर ही बनेगा। तीसरा और बहुत सिंपल है कि आप प्याज कट करते समय गॉगल्स पहन लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ये चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.